नमस्कार दोस्तों, डेट है आज की 14 अगस्त 2021 और स्वागत है आपका Editorial Discussion में। तीन इश्यूज आज हम डिस्कस करेंगे, तीनों के तीनों The Hindu के। सबसे पहला आर्टिकल डिस्कस करेंगे 1991 में जो एलपीजी रिफॉर्म्स आए, उन रिफॉर्म्स से देश की गरीबी, current account deficit, economic growth rate, उन सब पर क्या असर हुआ और अभी अगर हमें higher economic growth rate ensure करनी है तो क्या करना पड़ेगा। क्या सिर्फ रिफॉर्म से काम चल जाएगा या फिर दूसरी चीज़ें भी करनी पड़ेंगी। दूसरा आर्टिकल हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे मैरीटाइम सिक्योरिटी से संबंधित। एक आर्टिकल हमने पिछले हफ्ते डिस्कस किया था मैरीटाइम सिक्योरिटी से संबंधित, तो उसी को सप्लीमेंट करेगा ये आर्टिकल, थोड़ा ज़्यादा डिटेल में है। और यहाँ पे आर्टिकल डिस्कस करेंगे अफगान ट्रेजेडी से संबंधित। देखो, अफगानिस्तान में हालात जो हैं काफ़ी तेज़ी से बदल रहे हैं, तो ऐसे बिल्कुल बारीकी से जो थोड़ी छोटी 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 जो डिटेल्स हैं वो तो हमें मतलब पता हो इसकी आवश्यकता नहीं है एग्जाम पर्सपेक्टिव से। लेकिन जो लोग इंटरव्यू दे रहे हैं, अभी इंटरव्यू चल रहे हैं ना, उनके लिए थोड़ा इंपॉर्टेंट है अफगानिस्तान में अभी क्या कुछ चल रहा है, तो इसलिए इस इशू को हम थोड़ा डिस्कस करेंगे। ये क्वेश्चन है जो आपको अटेम्प्ट करना है। Critically discuss India's maritime security challenges and India's preparedness to handle them. 250 words में आपको इस क्वेश्चन का आंसर देना है। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। First important article high economic growth rate ensure करने के लिए सजेशंस से संबंधित हैं। सी रंगाराजन का ये आर्टिकल है। आप GS Paper 3 के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो, 1991 में देश ने काफ़ी मुश्किल भरी इकोनॉमिक सिचुएशन का सामना किया। उस समय देश में बैलेंस ऑफ पेमेंट क्राइसिस आए थे। बैलेंस ऑफ पेमेंट क्राइसिस, जिसे करेंसी क्राइसिस का नाम भी दिया जाता है, इसमें हुआ यह था, इंडिया का एक्सपोर्ट काफ़ी ज़्यादा कम हो गया था, जिसकी वजह से इंडिया के पास डॉलर की कमी हो गई थी। अब देखो, आपको दूसरे देशों से जो भी सामान परचेज करना है, फॉर एग्जांपल ऑयल है या फिर फूड ग्रेन है, अब इसके बदले में वो रुपया नहीं लेंगे ना, क्योंकि इंडिया की करेंसी इतनी ज़्यादा इंटरनेशनली रिकॉग्नाइज्ड नहीं है। वो बोलेंगे कि डॉलर में पैसा चुकाओ, डॉलर हमारे पास इतना है ही नहीं क्योंकि हम एक्सपोर्ट नहीं कर पा रहे हैं। अब आपके मन में आया होगा कि आरबीआई के पास भी तो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व होता है ना। जी हाँ, वहां से भी डॉलर्स लिए, कुछ समय तक तो काम चला, लेकिन आरबीआई का फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व भी खाली हो गया। अब करें क्या? इस सिचुएशन में इंडिया आईएमएफ के पास गया था कि हमें आप कुछ डॉलर्स भैया लोन दे दो ताकि हम हमारा काम चला सकें। आईएमएफ ने कहा था कि ठीक है, हम आपको लोन देते हैं, लेकिन आपको अपनी Economy में कुछ रिफॉर्म्स लाने होंगे। तो आईएमएफ के कहने पर और अपने आप से उस समय इंडिया रिफॉर्म्स लेके आया Economy में, जिन्हें नाम दिया गया एलपीजी रिफॉर्म्स, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन। लिबरलाइजेशन का मतलब यह है कि देखो, 1991 से पहले बहुत सारी चीज़ों में काम करने के लिए ना बिजनेसमैन को लाइसेंस लेना पड़ता था, परमिट लेना पड़ता था। Economy टाइटली कंट्रोल्ड थी। हर चीज़ के लिए कोई जब लाइसेंस लेगा या फिर परमिट लेगा तो देखो ब्यूरोक्रेट्स रिश्वत मांगते हैं कि नहीं हम आपको परमिट तभी देंगे जब हम आप हमें इतनी रिश्वत दोगे। आधा मन तो बिजनेसमैन का तभी खत्म हो जाता है। तो मतलब बिजनेस करना बहुत मुश्किल था। लेकिन रिफॉर्म्स के बाद यानी लिबरलाइजेशन के बाद ज़्यादातर चीज़ों में परमिट और लाइसेंस लेने की जो आवश्यकता थी उसे ख़त्म कर दिया गया। दूसरा, प्राइवेटाइजेशन में क्या हुआ, उन्नीस सौ इक्यानवे से पहले क्या था, देखो हर एक बिजनेस में सरकार ने अपनी चोंच भी घुमाए रखी थी। मतलब सरकार खुद काफ़ी सारे सेक्टर्स में बिजनेस कर रखी कर रही थी। सरकार ने अपने होटल्स भी खोल रखे थे। लेकिन सरकार को सद्बुद्धि आई उन्नीस सौ इक्यानवे में कि government has no business in business, मतलब बिजनेस में गवर्नमेंट का कोई काम नहीं है, गवर्नमेंट का जो काम है वो रेगुलेशन में है। इसलिए बहुत सारी ऐसी सरकार की कंपनीज, पीएसयूज, उनको प्राइवेटाइज कर दिया गया और अभी भी ये चल ही रहा है। क्योंकि देखो प्राइवेट जब होती है कोई भी कंपनी तो वो ज़्यादा एफिशिएंट होती है। सरकार के द्वारा बिजनेस को चलाना बहुत मुश्किल है, एफिशिएंसी नहीं आ पाती। तीसरे नंबर पे है ग्लोबलाइजेशन। उन्नीस सौ इक्यानवे से पहले देश की Economy इनवर्ड लुकिंग ज़्यादा थी, हमें दूसरे देशों से ट्रेड कम करना है, एक डर था। लेकिन ग्लोबलाइजेशन के बाद, मतलब ये इस रिफॉर्म के आने के बाद देश की Economy धीरे धीरे वर्ल्ड Economy के साथ इंटीग्रेट हो गई। ट्रेड जो है दूसरे देशों के साथ काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो गया। इन्वेस्टमेंट अगर पहले इंडिया में आती तो सरकार ने काफ़ी सारे रिस्ट्रिक्शंस लगा के रखी थी, लेकिन ग्लोबलाइजेशन के रिफॉर्म के बाद इन्वेस्ट करना इंडिया में काफ़ी ज़्यादा आसान हो गया। इन रिफॉर्म्स का देखो मेन मकसद यही था, देश की Economy की एफिशिएंसी और जो प्रोडक्टिविटी है उसे इंक्रीज करना। अब राइटर एनालाइज करते हैं कि एलपीजी रिफॉर्म्स का क्या इंपैक्ट हुआ तीन इंडिकेटर्स पर। देश की ग्रोथ रेट पर क्या इंपैक्ट पड़ा इन रिफॉर्म्स का, करंट अकाउंट डेफिसिट पे क्या फर्क पड़ा और गरीबी इस इन रिफॉर्म से कम हुई या फिर नहीं हुई। सबसे पहले बात की जाती है ग्रोथ रेट की। देखो उन्नीस सौ बानवे तिरानवे से लेकर दो हज़ार दो हज़ार एक के बीच जीडीपी एट फैक्टर कॉस्ट जो थी वो ग्रो हुई एनुअली बाय एवरेज 6.20%। सिंपल भाषा में बोलें तो ग्रोथ रेट रही उन्नीस सौ बानवे से लेकर 2001 के बीच में 6.20% और 2001 से लेकर 2010-11 के बीच में ग्रोथ रेट रही 7.69% और 2011 से लेकर 2019-20 के बीच में देश की इकोनॉमिक ग्रोथ रेट रही 6.51%। बताओ देश की इकोनॉमिक ग्रोथ रेट कौन से पीरियड में सबसे ज्यादा रही? देखो बेस्ट परफॉर्मेंस इंडिया की Economy की रही 2005 से लेकर 2010-11 के बीच। इन पांच छह सालों में इंडिया की जो जीडीपी है वो 8.7% ग्रोथ रेट से ग्रो हुई और ये तब तब था जब 2008 में तो आपको पता है फाइनेंशियल क्राइसिस भी आए थे।
लेकिन देखो चिंता की बात यह है कि अब देश की ग्रोथ रेट जो है वो हायर नहीं है। अब आपके मन में आया होगा, अरे भैया कोविड नाइन्टीन के पीरियड में कौन से देश की ग्रोथ रेट हायर है, क्या बात कर रहे हो तुम। हाँ बात तो ठीक है, कोविड नाइन्टीन है, लेकिन देखो कोविड नाइन्टीन से पहले भी जो देश की ग्रोथ रेट है वो डिक्लाइन कर रही थी। अब इसके बाद की बात बात की जाती है फॉरेन रिजर्व्स की। देखो जैसा हमने डिस्कस किया उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे में बैलेंस ऑफ पेमेंट क्राइसिस का सामना इंडिया ने किया। आरबीआई के जो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स थे वो तो खाली हो गए थे, लेकिन अच्छी बात यह है कि अब हमारे जो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स हैं वो भरे हुए हैं। पिछले हफ्ते आरबीआई में आरबीआई के जो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स हैं उसकी वैल्यू थी six two one billion dollars. अगर करंट अकाउंट डेफिसिट की हम बात करें 2011-12 और उसके बाद 2012-13, इन दो सालों में करंट अकाउंट डेफिसिट काफ़ी बढ़ गया था, चार परसेंट से ऊपर हो गया था। होता क्या है वैसे करंट अकाउंट डेफिसिट? देखो जितनी वैल्यू का आपने एक्सपोर्ट किया गुड्स या फिर सर्विसेज, और जितनी वैल्यू का आपने इंपोर्ट किया, दोनों के बीच में जो गैप है, डेफिसिट का मतलब ये है कि जितनी वैल्यू के गुड्स एंड सर्विसेज आपने एक्सपोर्ट किए वो कम है एज कंपेरिजन टू जितनी वैल्यू के आपने इंपोर्ट किए। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर 100 यूनिट का आपने गुड्स एंड सर्विसेज इंपोर्ट किए तो चार परसेंट अगर करंट अकाउंट डेफिसिट है, इसका मतलब छियानवे यूनिट का जो गुड्स एंड सर्विसेज हैं वो आपने एक्सपोर्ट किए, तो चार यूनिट यानी चार डॉलर का यहाँ पे गैप रह गया। बस देखो ये दो ही साल था कि इंडिया का करंट अकाउंट डेफिसिट चार परसेंट से बढ़ गया, अदरवाइज अब इंडिया का जो एक्सपोर्ट है वो अच्छा खासा है। वैसे तो गुड्स का एक्सपोर्ट हम कम करते हैं, गुड्स का इंपोर्ट ज़्यादा है, लेकिन सर्विसेज का एक्सपोर्ट हम ज़्यादा करते हैं, सर्विसेज का इंपोर्ट कम है, तो यहाँ से भरपाई हो जाती है। इसके बाद पॉवर्टी रेशो की बात करते हैं। भाई इस एलपीजी रिफॉर्म से गरीबी पर क्या असर पड़ा? देखो वैसे तो इसी पर विवाद पैदा हो जाता है कि कौन सी कमेटी की रिपोर्ट को कंसिडर करके यह एनालाइज किया जाए। आर्टिकल में प्लानिंग कमीशन ने जो मेथड अपनाया था तेंदुलकर एक्सपर्ट कमेटी मेथोडोलॉजी का सहारा लेते हुए, उसके आधार पर बोला जाता है कि उन्नीस सौ तिरानवे चौरानवे में जो पॉवर्टी रेशो थी वो थी 45.3 परसेंट, बहुत ही ज़्यादा। दो हज़ार चार पाँच में घटके हो गई सैंतीस पॉइंट दो परसेंट और दो हज़ार ग्यारह बारह में ये घटके हो गई इक्कीस पॉइंट नौ परसेंट। दो हज़ार चार पाँच से लेकर दो हज़ार ग्यारह बारह के बीच जब देखो देश की ग्रोथ रेट सबसे ज़्यादा हाई थी, हमने डिस्कस किया ना, इस पीरियड में देश की ग्रोथ रेट थी 8.7 परसेंट। इस पीरियड में हर एक साल देश की जो गरीबी है वो कम हुई बाय 2.18 परसेंट, मतलब हायर इकोनॉमिक ग्रोथ रेट का देश को फायदा हुआ, गरीबी भी कम हुई हर साल बाय two one two point one eight percent. और दो हज़ार ग्यारह बारह के बाद भी गरीबी देश में कम होती रही। काफ़ी सारी स्कीम्स सरकारों ने लॉन्च की, जैसे मनरेगा स्कीम, एक्सटेंडेड फूड सिक्योरिटी स्कीम यानी नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट आया, तो गरीबी देश में कम होती रही। बट देखो कोविड नाइन्टीन की महामारी के दौरान ग्रोथ रेट पॉजिटिव के बजाय नेगेटिव हो गई। तो काफ़ी सारे रिपोर्ट्स ऐसी आए कि अब देश में गरीबी कम होने के बजाय बढ़ी है कोविड नाइन्टीन की महामारी की वजह से। तो आवश्यकता ये है कि हायर इकोनॉमिक ग्रोथ रेट सुनिश्चित की जाए। राइटर कहते हैं देखो हायर इकोनॉमिक ग्रोथ रेट सुनिश्चित करने के लिए रिफॉर्म्स की तो आवश्यकता है ही, लेकिन रिफॉर्म्स के अलावा कुछ दूसरी चीज़ों की भी आवश्यकता है। यही तो टाइटल भी है ना, आर्टिकल के टाइटल देखिए, growth needs steps beyond reforms, मतलब हायर इकोनॉमिक ग्रोथ रेट सुनिश्चित करने के लिए रिफॉर्म्स के अलावा भी दूसरी चीज़ों की आवश्यकता है। अब मेन पॉइंट पर राइटर आते हैं। राइटर कहते हैं देखो ग्रोथ कैसी होगी इस बात पे भी डिपेंड करता है कि इन्वेस्टमेंट कैसी है। अगर देश में इन्वेस्टमेंट ज़्यादा आ रही है तो ज़्यादा इकोनॉमिक ग्रोथ रेट होगी। इसलिए तो सरकार बहुत कुछ करती है इन्वेस्टमेंट को अट्रैक्ट करने के लिए। अभी जो रिट्रोस्पेक्टिव टैक्स है सरकार ने वापस लिया, क्यों? क्योंकि इन्वेस्टमेंट को अट्रैक्ट किया जा सके, इन्वेस्टर्स को भरोसा दिलाया जा सके कि इंडिया में पॉलिसी स्टेबिलिटी है। लेकिन देखो इन्वेस्टमेंट सिर्फ इस चीज़ पे डिपेंड नहीं करती कि हाँ देश में स्टेबल बिजनेस करने के लिए Environment है। इन्वेस्टर्स जो हैं वो और भी चीज़ें देखते हैं, जैसे एग्जाम्पल के तौर पर सोशल कोहेशन। मान लीजिए क्राइम किसी देश में ज़्यादा है, विभिन्न कम्युनिटीज़ आपस में लड़ रही हैं, तो इन्वेस्टर्स ऐसे देश में इन्वेस्ट करना पसंद नहीं करेंगे। उन्हें लगेगा कि ये देश तो कभी भी मतलब प्रेशर कुकर की तरह है, कभी भी फट सकता है, कभी भी कम्युनिटीज़ के बीच में आपस में लड़ाई हो जाए, दंगे हो जाएं, कुछ भी हो जाए। तो राइटर ये बोलते हैं सोशल कोहेशन पे भी सरकार को ध्यान देना चाहिए। अब लास्ट में तीन सजेशंस दिए जाते हैं। पहला सजेशन देखो ये दिया जाता है, रिफॉर्म जो हैं वो तो देखो इंक्रीमेंटल होते हैं, धीरे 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 रिफॉर्म्स आते जाने चाहिए। सरकार को रिफॉर्म्स लाने का प्रयास जो है लगातार करते रहना चाहिए और हमें सेम डायरेक्शन में मूव करना चाहिए। पिछले तीस सालों में जो जिस डायरेक्शन में हम मूव कर रहे हैं उन्हीं डायरेक्शन में हमें मूव करते रहना चाहिए, ये राइटर बोलते हैं। पॉलिसी मेकर्स को उन सेक्टर्स को आइडेंटिफाई करना चाहिए जहां पे रिफॉर्म्स की आवश्यकता है, जहां पे परफॉर्मेंस एफिशिएंसी को इम्प्रूव किया जा सकता है। तो राइटर कहते हैं financial sector, power sector, governance sector ऐसे सेक्टर्स हैं जहां पे फर्दर रिफॉर्म्स लाए जा सकते हैं। इसके लिए सेंटर और स्टेट्स को इस प्रयास में जॉइंटली मिल के काम करना होगा। दूसरा सजेशन, सोशल सेक्टर्स पे ध्यान देने की आवश्यकता है, जैसे हेल्थ, एजुकेशन। और हम जब हम इन सेक्टर्स में एक्सपेंशन की बात करते हैं, सिर्फ हम क्वांटिटी की बात, बात नहीं करते कि हाँ ज़्यादा हॉस्पिटल्स बना दिए, ज़्यादा स्कूल्स बना दिए, क्वालिटी भी, क्वालिटी स्कूल्स होने चाहिए जहाँ पे क्वालिटी एजुकेशन मिले और हॉस्पिटल्स क्वालिटी वाले होने चाहिए, ऐसा नहीं कि नाम नाम के हॉस्पिटल बना दिए। तो ये दूसरा सजेशन है।
तीसरा सजेशन नहीं है, दो ही सजेशन है। कंक्लूजन में राइटर के द्वारा ये कहा जाता है, देखो ग्रोथ रेट भी इंडिया की आज नहीं तो कल तो बढ़ ही जाएगी, बट एक चीज़ दे सरकार जो है वो ख्याल रखे कि गरीब लोग या फिर डिप्राइव्ड जो सेक्शंस हैं उन तक हायर इकोनॉमिक ग्रोथ रेट का फायदा जरूर पहुंचे। मतलब इक्विटी पे भी सरकार को ध्यान देने की आवश्यकता है। ग्रोथ और इक्विटी दोनों साथ साथ चलने चाहिए, ऐसे नहीं कि ग्रोथ रेट अगर बढ़ी तो उसका फायदा सिर्फ अमीर लोगों को हुआ। तो ये हमने पूरा आर्टिकल डिस्कस किया, चलते हैं आगे। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल मैरीटाइम सिक्योरिटी से संबंधित है। आप GS paper 3 के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। सुजन आर चिनोई के द्वारा ये आर्टिकल लिखा गया है। देखो, इंडिया के पास इस महीने के लिए सिक्योरिटी काउंसिल की प्रेसिडेंसी है और प्रधानमंत्री मोदी ने मैरीटाइम सिक्योरिटी से संबंधित एक डिबेट को चेयर किया था। ये पहली बार था कि भारत के किसी प्रधानमंत्री ने सिक्योरिटी काउंसिल में किसी डिबेट को चेयर किया हो। तो डिबेट की इस इशू पर थी, डिबेट का नाम था enhancing maritime security a case for international cooperation. देखो, प्रधानमंत्री मोदी ने अपनी स्पीच में कहा कि जो ओशियंस हैं वो मानव सभ्यता की कॉमन हेरिटेज है, कॉमन विरासत है और अर्थ के फ्यूचर के लिए ओशियंस एक बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइफलाइन है। इसलिए ग्लोबल कम्युनिटी को अर्ज करते हुए प्रधानमंत्री मोदी ने ये कहा, एक कॉमन फ्रेमवर्क होना चाहिए कंटेम्प्रेरी चैलेंजेस से निपटने के लिए, जैसे जो मैरीटाइम डिस्प्यूट है, नेचुरल डिजास्टर्स हैं, इन सब से निपटने के लिए सभी देश मिलकर एक कॉमन फ्रेमवर्क बनाएं। प्रधानमंत्री ने जो विजन रखा मैरीटाइम सिक्योरिटी से संबंधित, उस विजन में देखो इंडिया के कल्चर की, इंडिया के History की और इंडिया के Geography की झलक देखने को मिलती है। जैसे देखो, मैरीटाइम ट्रेडिशन की बात पहले की जाती है। ऑलमोस्ट 7500 किलोमीटर का इंडिया का कोस्ट है, काफ़ी सारे इंडिया के आइलैंड्स हैं। तो इंडिया दूसरे देशों के साथ पास्ट में कम्युनिकेशन करता रहा है, मैरीटाइम रूट्स की सहायता से ट्रेड करता रहा है, उसी के एग्जाम्पल्स दिए जाते हैं। जैसे देखो, 15वीं शताब्दी में वास्को डी गामा जांजीबार से इंडिया के वेस्ट कोस्ट में आए और उनको रास्ता दिखाया गया था एक गुजराती सीमैन के द्वारा। आप एक बार एक मैप देखिए, ये जो जांजीबार है ना, ये राजधानी है तंजानिया की। यहाँ से वास्को डी गामा इंडिया के वेस्टर्न कोस्ट में आए थे 15वीं शताब्दी में और रास्ता दिखाया गया था एक गुजराती सीमैन के द्वारा। उसके बाद संस्कृत वर्ड जो है नवागत, इसका इंग्लिश में मतलब है नेविगेशन। प्रधानमंत्री मोदी ने 5 मैरीटाइम प्रिंसिपल्स की बात की थी, हमने पिछले आर्टिकल में डिस्कस भी किया था, आपको याद होगा। उन 5 में से एक प्रिंसिपल है फ्री एंड ओपन ट्रेड से संबंधित।
तो देखो फ्री एंड ओपन ट्रेड ये तो इंडिया की सिविलाइजेशनल एथोज है। ये एक प्रकार से हमें याद दिलाता है कि 4500 साल पहले भी इंडिया का मैरीटाइम ट्रेड होता था मेसोपोटामिया सिविलाइजेशन के साथ। लोथल जो है, जो इंडस वैली सिविलाइजेशन की एक साइट है, ये उस समय एक बड़ा मैरीटाइम सेंटर हुआ करता था। ये देखिए आप, ये जो लोथल है ना, ये उस समय एक बड़ा मैरीटाइम सेंटर हुआ करता था। प्री में भी क्वेश्चन इससे संबंधित पूछा जा सकता है। गुजरात में अभी जो कच्छ या फिर कैथावाड़ है, ये इनके एंशिएंट लिंक्स थे अफ्रीका के साथ में। 1760 से लेकर 1778 के बीच में उस समय कच्छ में रूल किया करते थे राव गोडजी सेकंड। तो इनके रूल में एक लोकल शिप जो कि यहीं पर बनाया गया था और उसे लोकल क्रू के द्वारा उसे ले जाया गया इंग्लैंड। इवन देखो बुद्धिज्म, हिंदुइज्म ये स्प्रेड हुए साउथ ईस्ट एशिया में, कहाँ से? इंडिया से, मैरीटाइम रूट के थ्रू। और इस्लाम भी इंडिया से स्प्रेड हुआ मैरीटाइम रूट के थ्रू साउथ ईस्ट एशिया में। प्रधानमंत्री मोदी ने अपनी स्पीच में सागर का भी जिक्र किया। सागर एक इनिशिएटिव है, 2015 में लॉन्च किया गया था, security and growth for all in the region. प्रधानमंत्री मोदी ने इंटरनेशनल कम्युनिटी से आह्वान किया कि मैरीटाइम सिक्योरिटी सुनिश्चित करने के लिए एक कोऑपरेटिव और इंक्लूसिव फ्रेमवर्क बनाया जाए ताकि जो ट्रेड और कॉमर्स है हाई सीज से, हाई सीज मतलब वो सी जिस जो किसी की टेरिटोरियल बाउंड्री में नहीं आता है, पूरे वर्ल्ड एक्सेस कर सकती है उन वाटर्स को, पूरा वर्ल्ड जो है उन इंटरनेशनल वाटर्स को यूज कर सकती है। उस सी को कहा जाता है हाई सी या फिर इंटरनेशनल वाटर। तो 90% जो ग्लोबल ट्रेड होता है वो देखो हाई सीज के थ्रू होता है। मैरीटाइम रूट से जब देखो ट्रांसपोर्ट होता है तो ये सबसे सस्ता है। आप हवाई जहाज से सामान एक एक स्थान से दूसरे स्थान पर लेके जाओगे बहुत महंगा पड़ता है, ज़्यादा सामान आप ले जा भी नहीं सकते। लेकिन शिप से ट्रेड होता है, एक ही समय में बहुत ज़्यादा सामान आप ले जा सकते हो, सस्ता पड़ता है। और अगर ये जो सी लेंस ऑफ कम्युनिकेशन है डिसरप्ट होती है तो पूरे वर्ल्ड पर इसका असर पड़ता है। जैसे आप स्वेज कैनल क्राइसिस की बात कीजिए, आपको याद होगा कुछ महीने पहले एक शिप फंस गया था स्वेज नहर में, तो करोड़ों रुपए का नुकसान हो गया था, बहुत सारा जो व्यापार है वो ठप हो गया था इस शिप के फंसने की वजह से। तभी तो देखो 1956 में जब इजिप्ट ने स्वेज कैनल को नेशनलाइज किया तो यूके और दूसरे देशों ने अपनी मिलिट्री उतार दी थी इजिप्ट को ऐसा करने से रोकने के लिए, क्योंकि इस नहर की जो सिग्निफिकेंस है वो काफ़ी ज़्यादा है।
और बात सिर्फ इसकी नहीं है, मतलब स्वेज कैनल की नहीं है, और चोक पॉइंट्स मान लीजिए जैसे मलक्का स्ट्रेट है, मलक्का स्ट्रेट्स को अगर चोक कर दिया जाए तो कितना ट्रेड रुक जाएगा। तो इसलिए ये जो सी लेंस ऑफ कम्युनिकेशन है ना, ये फ्री होनी चाहिए, तभी वर्ल्ड में लगातार जो प्रॉस्पर्टी आ रही है वो आती रहेगी। एक वर्ड है मेयर लिब्रम, इसका मतलब होता है ओपन सी। जो क्रिटिकल सप्लाई चेन्स हैं वो देखो ओपन सीज पे डिपेंड करती हैं, और ये मेयर क्लोजम वर्ड यानी क्लोज्ड सी वर्ड जो है ये नियो कॉलोनियल कंसेप्ट है। जैसे इशारा चाइना की तरफ है, चाइना क्या करता है, साउथ चाइना सी में बोलता है ये हमारा वाटर है, यहाँ पे आप अपना शिप नहीं ले जा सकते। तो इससे ना सिर्फ उन देशों की Economy पे असर पड़ता है जो अपना शिप्स वो वहां से नहीं ले जा सकते, बल्कि डायरेक्टली इनडायरेक्टली ग्लोबल Economy पर भी इसका असर देखने को मिलता है। प्रधानमंत्री मोदी ने अपनी स्पीच में ये कहा कि जो मैरीटाइम डिस्प्यूट्स हैं विभिन्न देशों के बीच में, इंटरनेशनल लॉ के आधार पर उन डिस्प्यूट्स का समाधान होना चाहिए। इंडिया ने देखो पास्ट में एग्जाम्पल भी पेश किया है। बांग्लादेश और इंडिया के बीच में मैरीटाइम डिस्प्यूट था, 2014 में परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन का फैसला आया। फैसला इंडिया के अगेंस्ट था, लेकिन इंडिया ने फिर भी उस फैसले को मान लिया, इंडिया ने कोई आनाकानी नहीं की। और देखो जब इसी परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन का फैसला फिलीपींस और चाइना के डिस्प्यूट में, मैरीटाइम डिस्प्यूट में चाइना के अगेंस्ट आया, चाइना ने साफ साफ 2016 में इस फैसले को मानने से इनकार कर दिया, बोला नहीं नहीं भैया, हम इस ऐसी किसी कोर्ट को नहीं मानते। आज देखो ग्लोबल कम्युनिटी को नेचुरल डिजास्टर से खतरा है, जैसे सुनामी लहरें, और काफ़ी सारे नॉन स्टेट एक्टर्स से भी खतरा है जैसे पायरेसी। तो ग्लोबल कम्युनिटी को एक साथ मिलकर काम करना चाहिए दोनों तरह की थ्रेट से निपटने के लिए। और इंडिया तो देखो अपने आसपास के रीजन में जब भी कोई इस प्रकार की डिजास्टर आई है तो इंडिया ने फर्स्ट रिस्पॉन्डर का काम किया है। सुनामी लहरें आई थी 2004 में, तो इंडिया ने फर्स्ट रिस्पॉन्डर के तौर पर रिलीफ प्रोवाइड करने का काम किया। और अगस्त 2020 में मॉरिशस के पास एक बड़ा ऑयल स्पिल हुआ था, तेल गिर गया था समुद्र में, तो इंडिया ने 30 टन का रिलीफ मटेरियल भेजा मॉरिशस में, मॉरिशस को राहत पहुंचाने के लिए। तो इंडिया का इतिहास रहा है फर्स्ट रिस्पॉन्डर का, तो उसी प्रकार से बाकी देशों को भी मिलकर काम करना चाहिए इन थ्रेट से निपटने के लिए। इसके बाद लास्ट में बोला जाता है इंडिया के कोस्ट गार्ड की ऑपरेशनल रीच कैपेबिलिटी जो है, चाहे वो Environment हैजार्ड हो या फिर पायरेसी से निपटने की, वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हुई है। और 5 अगस्त को इंडियन कोस्ट गार्ड के जो डीजी हैं उन्हें regional cooperation agreement on combating piracy and armed robbery against ships in Asia information sharing centre Singapore में एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर के तौर पर सिलेक्ट कर लिया गया।
तो ये इंडिया के कंट्रीब्यूशन का इंडोर्समेंट है, मतलब एविडेंस है कि इंडिया ने काफ़ी कुछ कंट्रीब्यूट किया है मैरीटाइम सिक्योरिटी को इंश्योर करने में। काफ़ी सारे देशों के साथ ने इंडिया ने वाइट शिपिंग एग्रीमेंट साइन किए हैं। वाइट शिपिंग एग्रीमेंट्स में कॉमर्शियल शिप्स की मूवमेंट संबंधित इंफॉर्मेशन आपस में शेयर की जाती है। गुरुग्राम में एक बहुत ही important information fusion centre Indian Ocean region है। तो इस सेंटर में जापान, फ्रांस, ऑस्ट्रेलिया, यूके के, यूएस के काफ़ी सारे ऑफिसर्स हैं। इंडिया ने, इंडिया की जो नेवी है फ्रेंडली कंट्रीज़ के ऑफिसर्स को, जवानों को ट्रेनिंग भी देती है काफ़ी। लास्ट में इन्वायरमेंटल कंसर्न्स हैं। देखो, मैरीटाइम Environment को, रिसोर्सेज को प्रिजर्व भी करने की आवश्यकता है। प्लास्टिक वेस्ट का इस्तेमाल जो काफ़ी ज़्यादा होता है, इसकी वजह से मैरीटाइम जो एनिमल्स हैं, समुद्र में एनिमल्स रहते हैं, मछलियाँ रहती हैं, उनको बहुत नुकसान पहुंचता है। फूड चेन्स में ये प्लास्टिक एंटर कर जाता है। और सबसे लास्ट में बात डेवलपमेंट एंड कनेक्टिविटी पर। चाइना का जो बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव है उसकी वजह से काफ़ी सारे रीजन्स में टेंशन्स क्रिएट हुई हैं। तो ऐसे देश जिनको कोई हेल्प नहीं मिल पाती इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करने के लिए, उन्हें मजबूरी में बीआरआई पर रिलाई करना पड़ता है। वहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करने के लिए यूएस, जापान, ऑस्ट्रेलिया, इन देशों का एक इनिशिएटिव है ब्लू डॉट नेटवर्क। इस जैसे और भी इनिशिएटिव बीआरआई के विकल्प के तौर पे काम कर सकते हैं। ये बात राइटर बोल रहे हैं, ये प्रधानमंत्री, प्रधानमंत्री मोदी ने ये बात सीधा सीधा अपनी स्पीच में नहीं बोली थी। तो ये हमने पूरा आर्टिकल डिस्कस किया मैरीटाइम सिक्योरिटी से संबंधित। चलते हैं आगे। लास्ट जो आर्टिकल है वो अफगान ट्रेजेडी से संबंधित है। आप जीएस पेपर टू के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो, जो अफगानिस्तान की दूसरी और तीसरे नंबर की सबसे बड़ी सिटीज़ हैं कंधार और हेरात, अब इन पर तालिबान का कब्जा हो चुका है। गजनी जो सिटी है वो भी तालिबान ने कैप्चर कर ली है। तो अब आठ दिनों के अंदर अंदर सत्रह प्रोविंशियल कैपिटल्स पर तालिबान ने कब्जा कर लिया है। तालिबान की जो नीति है वो कैरेट एंड स्टिक की है, मतलब कि बहुत बार तालिबान के द्वारा सरेंडर डील्स ऑफर की जाती हैं। जैसे सिटी है, सिटी के अंदर बहुत सारे लोग हैं, उस प्रोविंस के गवर्नर हैं, पुलिस चीफ हैं, जो अफगानिस्तान की डिफेंस टीम है उनके लोग हैं, तो उनकी लीडरशिप को तालिबान के द्वारा एक डील ऑफर की जाती है कि आप सरेंडर कर दो, हम आपको सेफ पैसेज दे देंगे, आपको जाने देंगे, कुछ नहीं बोलेंगे। तो बहुत सारी सिटीज़ तो देखो तालिबान ने सीधा सीधा कैप्चर कर ली बिना एक गोली चले। अफगानिस्तान की सत्ता पर तालिबान का कब्जा हो सकता है, ये संभावना तो देखो हमेशा से थी। संभावना क्या, ऑलमोस्ट पता ही था कि कोलैप्स कर जाएंगे अफगान फोर्सेस, लेकिन ये सब इतना जल्दी होगा ये कम लोगों ने सोचा था। आठ दिनों के अंदर अंदर सत्रह कैपिटल्स पे उन्होंने कब्जा कर लिया। एकदम से हालात इतने खराब हो गए, यूएस और यूके ने कहा कि हम हमारी कुछ ट्रूप्स को भेज रहे हैं अफगानिस्तान में, जो स्टाफ है यूएस यूके का उन्हें अफगानिस्तान से इवैक्यूएट करने के लिए।
काफ़ी समय से नेगोशिएशंस चल रही थी, लेकिन कभी भी देखो यूएसए तालिबान से कंसेशंस एक्सट्रैक्ट कर ही नहीं पाया। यूएसए ने सिर्फ अपने हितों की बात की कि आप यूएस के खिलाफ अपनी धरती को इस्तेमाल नहीं होने दोगे, यूएसए के फोर्सेस को आप नुकसान नहीं पहुंचाओगे। बस तालिबान ने इन चीज़ों का ख्याल रखा, अदरवाइज तो कुछ नहीं। मतलब पीस में यकीन ही नहीं है तालिबान का, वो सीधा सीधा पूरे अफगानिस्तान पे कब्जा करना चाहता है। अभी देखो अफगान टीम ने ये बोला, जो अफगान सरकार की नेगोशिएशन टीम है, उन उन्होंने बोला तालिबान को कि हम आपको सत्ता में भागीदारी देने के लिए तैयार हैं, लेकिन तालिबान ने इनकार कर दिया। अब मानेंगे भी क्यों, मतलब वो ऑलमोस्ट पूरे अफगानिस्तान पे कब्जा कर चुके हैं, थोड़ा ही एरिया बाकी है, काबुल के गेट पे पहुंच चुके हैं वो। तो वो शरिया लागू करना चाहते हैं। इवन तालिबान के जो सुप्रीम लीडर हैं हिबतुल्ला, इन्होंने अपने ईद मैसेज में बोला था कि पूरे अफगानिस्तान में अब प्योर इस्लामिक सिस्टम आने वाला है। अब सिस्टम कैसा है, काफ़ी सारे इंटरव्यूज़ अगर आपने देखे हों तो ये तालिबान के लोग बोलते हैं कि वही चीज़ें जैसे महिलाओं को अकेला घर से बाहर नहीं निकलना और पूरा का पूरा बुर्का होना चाहिए, कोई पर्सन चोरी करता है तो उसके हाथ काट दिए जाएं, यही चीज़ें मतलब खुलेआम वो इंटरव्यूज़ में बोल रहे हैं कि चोरी की सज़ा ये है कि हाथ काट दिए जाएं। मेन बात देखो ये है, 2001 से लेके 2021 के बीच इन अफगान लोगों ने प्रोग्रेस और फ्रीडम का जो स्वाद चखा था, अब फिर से जो ख़राब दिन है, रिलीजियस टोटलिटेरियनिज्म, रिलीजियस बारबरिज्म, वो दिन फिर से वापस आने वाले हैं और धर्म के नाम पे बहुत सारी जो एट्रोसिटीज़ हैं वो होने वाली हैं अफगान लोगों के ऊपर, और जिसके लिए कुछ हद तक तो देखो यूएसए भी रिस्पॉन्सिबल हैं। देखो 2010 के आसपास जब ये पीस एग्रीमेंट होता ना तो तो शायद तालिबान मान भी जाता, लेकिन ऐसे हालातों में पीस एग्रीमेंट किया गया जब तालिबान मजबूत था। अब जब देखो कोई कोई मजबूत होता है तो फिर वो अपनी बात मनवाता है ना एग्रीमेंट में। ये यूएसए ने सबसे बड़ी गलती की। दूसरा, यूएसए अब एकदम से छोड़ के जा रहा है। इतना बड़ा जो बगराम एयरबेस था वो यूएसए छोड़ के गया, अफगानिस्तान की लीडरशिप को बता के भी नहीं गया कि हम जा रहे हैं। तो इतना जल्दबाजी में जब यूएसए जाएगा तो कॉन्फिडेंस तो कम हो जाएगा ना अफगान फोर्सेस का। देखो किसी भी युद्ध में सबसे बड़ी चीज़ होती है मोराल, ट्रूप्स का मोराल। तभी तो लीडर्स बहुत कोशिश करते हैं कि ट्रूप्स का मोराल हाई रखने के लिए, लेकिन अफगान फोर्सेस का जो मोराल है ना वो बहुत डाउन है। अब एक तरफ देखो अफगान फोर्सेस हैं, अब बोला यह जाता है, पता नहीं कितनी सच्चाई है कि काफ़ी समय से उनको वेजेस नहीं मिले, फूड की भी दिक्कत है, हथियार तो पूरे मिले हैं, तो उनको कोई बहुत बड़ा मोटिवेशन नहीं है लड़ने के लिए। और जबकि दूसरी तरफ तालिबान के लोग हैं, अब उनका तो मतलब जो मिलिटेंट्स हैं, टेररिस्ट हैं, उनका तो माइंड वॉश हो चुका है। उनको धर्म के नाम पे बोला जा रहा है कि बोलोगे तो आपको जन्नत नसीब होगी, अगर आप मर भी जाओगे तो, वो हाईली मोटिवेटेड हैं। तो ये डिफरेंस है।
वैसे देखो, अब तो इंडिया को डायरेक्टली तालिबान से बात करनी ही चाहिए अगर इंडिया के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करना है। अब अगर बिल्कुल आइडियलिज्म में रहे, रहें तो तो नहीं करनी चाहिए कि हाँ तालिबान के लोग हैं वो टेररिस्ट हैं, अब ऐसे लोगों से क्या बात करना जो बर्बरता करते हैं, ह्यूमन राइट्स का वायलेशन करते हैं। लेकिन देखो आइडियलिज्म से काम चलता नहीं है, कैसे भी लोग हैं, लेकिन अब अफगानिस्तान की सत्ता इनके हाथों में आने वाली है और इंडिया को अपने अगर इंटरेस्ट प्रोटेक्ट करने हैं तो डायरेक्ट कॉन्टैक्ट इनसे होना चाहिए। अगर कॉन्टैक्ट नहीं होगा, कम्युनिकेशन नहीं रहेगा तो इंडिया को बहुत नुकसान हो सकता है। फिर तो पाकिस्तान के लिए हम स्पेस बिल्कुल खाली छोड़ देंगे, तो अफगानिस्तान से जो टेररिस्ट हैं फिर वो आ सकते हैं कश्मीर में। और भी इंडिया की जो इन्वेस्टमेंट है जैसे सलमा डैम है वो सुरक्षित रहेगी अगर इंडिया इनके टच में रहते हैं, इंडिया का इनके साथ में कम्युनिकेशन है। तो ये हमने पूरा इशू डिस्कस किया। हमारी आज की इस डिस्कशन में इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.